Hello and welcome to everyone. आज हम Assam TET पेपर वन के ईवीएस पोर्शन से बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को लेके आए हैं, जिसका टॉपिक है environment and child's need, air, importance of air and composition of air. Okay, तो स्टार्ट करते हैं हम अपने इस वीडियो को। देखिए, the first question is a greenhouse gas that absorbs energy and maintain the earth's temperature is, यानी कि वह कौन सा ग्रीन हाउस गैस है जो ऊर्जा को अवशोषित करता है, साथ ही साथ पृथ्वी के तापमान को क्या करता है, वो बना के रखता है। तो हमारा ऑप्शन है option A argon, option B carbon dioxide, option C oxygen and option D nitrogen. तो so the right answer is option B carbon dioxide. Now question number two, breathing is a process that refers to the inhaling and exhaling of option A gas, option B molecule, option C proton and option D air. यानी कि श्वसन एक प्रक्रिया है जो सांस लेने और छोड़ने को संदर्भित करता है। इसको हम क्या बोलेंगे? या the right answer is option number D air. Okay, यानी कि इसको हम लोग क्या बोलते हैं? हवा बोलते हैं। Now question number three, the question is the process of burning under the presence of oxygen is known as, यानी कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलने वाली प्रक्रिया को क्या कहते हैं? Option A combustion, option B respiration, option C production and option number D reaction. So the right answer is option number A combustion. Okay, यानी कि जो इसके जलने की प्रक्रिया उसको क्या बोलते हैं? दहन बोलते हैं ना। Now question number four, air is a mixture that makes up the, यानी कि एक वायु क्या है, एक मिश्रण है जो किस चीज़ को प्रोटेक्ट करता है, किस चीज़ को बनाता है। Option A season, option B temperature, option C atmosphere and option number D clouds. So the right answer is option number C atmosphere. यानी कि जो वायु का मिश्रण है वो कहाँ पाया जाता है? एटमॉस्फेयर में पाया जाता है, या फिर एटमॉस्फेयर में हम क्या देखते हैं? वायु के मिश्रण को देखते हैं। Okay, now next question, question number five, nitrogen gas and nitrogen compounds both have very importance. यानी कि जो नाइट्रोजन गैस और नाइट्रोजन यौगिक के महत्वपूर्ण महत्व कहाँ देखा जाता है? तो ऑप्शन ए है domestic use, option B industrial use, option C space use and option number D none of them. यानी कि इसको कहाँ पे ज़्यादा यूज़ किया जाता है? घरेलू उपयोग में, औद्योगिक उपयोग में, अंतरिक्ष उपयोग में या फिर इसमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? या the right answer will be option number B industrial use. यानी कि जो भी हम नाइट्रोजन गैस और उसके कंपाउंड्स को देखते हैं तो उसका मोस्ट ऑफ यूज़ कहाँ होता है? तो इंडस्ट्रियल यूज़ में किया जाता है। ओके, अब अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है question number six, ozone hole is, यानी कि जो भी ओजोन छिद्र होता है वो क्या है? Option A increase in the concentration of ozone, option B hole in the ozone layer, option C depletion of the ozone layer in the troposphere and option number D depletion of ozone layer in the stratosphere. तो इसका राइट आंसर क्या होगा?
या the right answer will be option number D, depletion of ozone layer in the stratosphere, यानी कि समताप मंडल में ओजोन परत की कमी को देखा जाता है। Okay, now question number seven. Question number seven is the uppermost layer of atmosphere is known as, यानी कि वायुमंडल के सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं? तो हमारा ऑप्शन है option number A ionosphere, option B troposphere, option C stratosphere and option number D exosphere. Okay, so the right answer will be option number D exosphere. Okay, हम यहाँ पिक्चर से भी समझ सकते हैं, जिसे देख सकते हैं आप लोग यहाँ पिक्चर में फर्स्ट जो लेयर होता है, पहली परत, उसको क्या बोलते हैं? ट्रोपोस्फियर। उसके ऊपरी वाली परत को stratosphere and then mesosphere, thermosphere and final वाले जो अपर मोस्ट पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं? एक्सोस्फीयर भी बोलते हैं। यहाँ पे पिक्चर्स में आप लोग देख सकते हैं कहाँ पे किस चीज़ की उपस्थिति होती है उसको भी दिखाया गया है। तो एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट आता है कि वायुयान कौन से परत में उड़ता है? जो पैसेंजर प्लेन होती है वो कौन से परत में उड़ती है? तो हमारा आंसर क्या होगा? ट्रोपोस्फियर। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ना, ट्रोपोस्फियर में क्या होता है? प्लेन का उड़ान होता है। Okay, now next question, question number eight, which among the following does not cause pollution, यानी कि यहाँ पे जो कुछ भी दिया गया है नीचे उसमें से कौन सा एक पॉइंट है जो कि पोल्यूशन का कारण नहीं है?
Option A automobiles, option B thermal power plants, option C hydro electric plants and option number D nuclear power plant.
तो हमारा राइट आंसर होगा यहाँ पे option number C hydro electronic plants. ये ऐसे प्लांट्स हैं जिससे क्या होता है, पोल्यूशन नहीं होता। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक्चुअली ये होता क्या है, तो पानी को स्टोर करके उससे बिजली बनाना, इलेक्ट्रिसिटी को बनाना, उसको हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक प्लांट बोलते हैं, पावर प्लांट भी बोलते हैं। तो इससे क्या होता है, बिल्कुल भी पोल्यूशन नहीं होता है। Okay, now next question, question number nine, the ozone layer is present in, ozone परत की मौजूदगी कौन से स्तर में है? Option A thermosphere, option B stratosphere, option C troposphere and option number D mesosphere. Okay, तो इसका आंसर आप सभी को पता ही होगा। या the answer will be option number B stratosphere. Okay, आप लोग यहाँ पिक्चर से भी देख सकते हैं। तो ओजोन लेयर कहाँ पे उपस्थित है? स्ट्रेटोस्फीयर में है। Now the next question, question number ten, green plants use to make their food and release. ये फिल इन द ब्लैंक है, यानी कि जो भी ग्रीन प्लांट्स होते हैं, जो हरे पेड़ पौधे होते हैं, वो अपना भोजन किस चीज़ से बनाते हैं और क्या रिलीज़ करते हैं। तो इसका आंसर हम सभी को पता ही है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। तो जो भी ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड से अपने फूड्स को बनाते हैं, अपने भोजन बनाते हैं और फाइनली रिलीज क्या करते हैं, तो ऑक्सीजन। ओके, सो आज के वीडियो में इतना ही। तो नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं। Okay, thank you.